Assalamu viewers, my name is Rizwan Cheema. Welcome back with another video. This video is about Lahore Smart City latest update. इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा कि Lahore Smart City में प्लॉट लेना क्यों वर्थ करता है और आज की डेट में साइट पर development का स्टेटस क्या है। इस वक्त साइट पे मशीनरी की मूवमेंट के अलावा साइट पे जो ऑफिसेज, कंटेनर ऑफिसेज होते हैं उनकी मूवमेंट भी शुरू हो गई है और साइट पे इस वक्त development रेगुलर स्टेट पे जारी है। इस वक्त साइट पे 100 प्लस मशीनरी एक्टिव है और इसके अलावा यहाँ साइट पे रेगुलर जो ऑपरेशंस के लिए यहाँ पे ऑफिसेज बनाए जाते हैं उनके लिए कंटेनर ऑफिसेज की मूवमेंट भी हो गई है। सेकंड क्वेश्चन इज़ कि Lahore Smart City में प्लॉट लेना वर्थ करता है या नहीं, Lahore Smart City में प्लॉट लेना चाहिए या नहीं। तो उसका आंसर सिंपल सा है कि Lahore Smart City में अगर आप प्लॉट लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आप Lahore Smart City की नेबरहुड की जो सोसाइटीज़ हैं वहाँ पे रेट चेक करें। इस वक्त Lahore Smart City की नेबरहुड में सोसाइटी जो जीटी रोड की दूसरी तरफ है वो डेवलप सोसाइटी अकाउंट करती है, छोटी सोसाइटी है लेकिन एक सोसाइटी है, उसका नाम है S A garden. S A garden इसमें इस वक्त अगर पाँच मरला प्लॉट की वैल्यू कैश पे चेक करते हैं तो तकरीबन पैंतीस लाख के आसपास है। पैंतीस लाख का एस ए गार्डन प्लॉट है और एस ए गार्डन कोई बहुत बड़ा ब्रांड नहीं है जिस तरह D H A, Gulberg, Bahria, C D A या आ, आप कह लें कि स्मार्ट सिटी, इस तरह ब्रांड ना होने के बावजूद वहाँ पे पाँच मरले का प्लॉट तकरीबन एवरेज कैश की वैल्यू पैंतीस लाख है। Lahore Smart City में जो चीज़ें ऑफ़र की जा रही हैं वो एस ए गार्डन से तो डेफिनेटली बहुत बेहतर हैं क्योंकि एस ए गार्डन का फ्रंट बनता है सिर्फ जीटी रोड पे। Lahore Smart City को एक्सेस मिलती है जीटी रोड से, number one. Main eastern bypass जो फ्रंट साइड पे जो मैंने वीडियो में अभी शुरू में आपको दिखाया भी है, ईस्टर्न बाईपास के अलावा इसकी कनेक्टिविटी लेफ्ट साइड पे, यानी अगर आप ईस्ट साइड पे देखें, ईस्टर्न साइड पे, तो वहाँ पे जाके जो लाहौर एम इलेवन मोटरवे है यानी कि लाहौर सियालकोट मोटरवे, उस पर भी एक्सेस बनता है। इसके अलावा ईजी एक्सेस रिंग रोड पे होने के साथ साथ यहाँ पे जो बड़े रोड्स हैं, जितने बड़े रोड्स हैं और जितने बड़े यूनिट्स हैं वहाँ पे उनके साथ साथ करीबी एक्सेस का बड़ा नॉमिनल डिस्टेंस है। जैसे जीटी रोड से डिस्टेंस तकरीबन ना होने के बराबर है, बाईपास से बिल्कुल ऊपर है, रिंग रोड के बिल्कुल ऊपर है, लाहौर सियालकोट मोटरवे के बिल्कुल साथ है और लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे से टू मिनट्स की ड्राइव पे है। इसके अलावा एक बात जो मद्देनज़र रखने वाली है कि Lahore Smart City में इस वक्त जो प्राइसेस हैं वो काफ़ी नॉमिनल हैं। Lahore Smart City में इस वक्त पाँच मरले का जो प्लॉट है Executive Block में है इक्कीस लाख साठ हज़ार रुपये का और सिर्फ दो लाख सोलह हज़ार रुपये से आप प्लॉट की बुकिंग करवा सकते हैं। Lahore Smart City में जो ओवरसीज़ ब्लॉक में प्लॉट है वो है बाईस लाख अस्सी हज़ार का, दो लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये में आप प्लॉट की बुकिंग करवा सकते हैं। इसी तरह दस मरला प्लॉट की वैल्यू देखी जाए तो दस मरला प्लॉट की वैल्यू इस वक्त तकरीबन चालीस लाख अस्सी हज़ार और जो अब Executive Block की अगर बात करें तो वहाँ पे उनतालीस लाख साठ हज़ार की वैल्यू दस मरला की है। अगर हम कनाल के प्लॉट की बात करें तो कनाल के प्लॉट की वैल्यू बनती है चौंसठ लाख अस्सी हज़ार Executive Block में, सिर्फ छः लाख अड़तालीस हज़ार रुपया बुकिंग है। और जो ओवरसीज़ ब्लॉक है वहाँ पे बुकिंग प्राइस बनती है छः लाख साठ हज़ार रुपये, यानी छियासठ लाख टोटल वैल्यू है और सिर्फ टेन परसेंट से आप बुकिंग करवा सकते हैं। इस वक्त साइड पे आपको कुछ बॉटम साइड पे लेफ्ट बॉटम लेफ्ट पे कंटेनर्स नज़र आ रहे होंगे। ये कंटेनर्स बेसिकली ऑफिसेज की तरह हैं और इसके पीछे बिल्कुल फाटक है जो काला शाह काकू से ट्रेन मूव करती है टुवर्ड्स लाहौर एंटर।
एंट्रेंस की तरफ। तो इस फाटक से पीछे वाली साइड पे आपको जीटी रोड का एक्सेस पॉइंट नज़र आ रहा होगा, जहाँ पे आपको कुछ ट्रैफिक भी नज़र आ रही होगी। इसी जीटी रोड पे इसकी बैक साइड पे जहाँ पे आपको ट्रैफिक नज़र आ रही है, इसकी बिल्कुल बैक साइड पे ऐसे गार्डन सोसाइटी है जिसका मैंने वीडियो के स्टार्ट में मेंशन किया। वहाँ पे पाँच मरले का प्लॉट पैंतीस लाख है और यहाँ पे पाँच मरले का प्लॉट इक्कीस लाख साठ हज़ार रुपये का है। दोनों में फ़र्क क्या है कि उसको सिर्फ एक्सेस मिलती है सिर्फ मेन जीटी रोड से और इसको एक्सेस मिलती है from the main eastern bypass या लाहौर रिंग रोड से कह लें। रिंग रोड से बाईपास एक्सेस मिलने के अलावा इसका एक जो इम्पोर्टेंट पॉइंट बनता है कि इस प्रोजेक्ट को वही कंपनी ओन करती है जिसने पास्ट में डीएचए, बहरिया, मोटरवेज़ और पाकिस्तान के बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स डिलीवर किए हैं। तो इस कंपनी की रेपुटेशन देखें और इसकी डेवलपमेंट का स्टेटस देखें और इसके अलावा जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि एक सोसाइटी जिसने पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफ़ा 55 डेज़ के अंदर अंदर लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी से एनओसी अप्रूव करवाया, वो सोसाइटी एक डेफिनेटली एक वैल्यू रखती होगी और सराउंडिंग में नेबरहुड की सोसाइटी से इनका कंपैरिजन उस तरह से पॉसिबल नहीं रहता। इसके अलावा जो Lahore Smart City की साइट है, इस पे जो मशीनरी की मूवमेंट अभी शुरू हुई है, क्योंकि इसकी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी थी कुछ दिन पहले, उसके बाद यहाँ पे मशीनरी की रेगुलर मूवमेंट शुरू हुई है। उससे होगा क्या कि साइट पे रेगुलर डेवलपमेंट्स चलती रहेंगी। तो जिस तरह लाहौर की साइट है, लैंड है, comparison to Islamabad smart city, capital smart city, यहाँ पे जो साइट है वो काफ़ी ज़्यादा लेवल्ड है ऑलरेडी। तो ये आसानी होगी क्योंकि यहाँ पे सिर्फ डेवलपमेंट के लिए स्ट्रीट्स का स्ट्रीट्स के लिए पहले कुछ मिट्टी डालना, उसको कम्पैक्ट करना, उसके ऊपर कारपेटिंग और एसफाल्ट, ये एक तकरीबन एंड प्रोसीजर होगा। कंपैरिजन टू इस्लामाबाद की यहाँ पे पहले बहुत ज़्यादा मैसिव स्केल पे कटिंग और फिलिंग वाला काम था, उसके अलावा उसकी लेवलिंग, कॉम्पैक्शन, उसके बाद स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान सेट करना, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। यहाँ पे जो काम है वो चीज़ें काफ़ी हद तक नॉमिनल होंगी। तो जो भी लोग Lahore Smart City में इन्वेस्ट करेंगे डेफिनेटली वो अच्छा फ्यूचर एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपनी इन्वेस्टमेंट्स पे भी। प्लस अगर आप end user point of view से देखना चाहते हैं तो आप इसका कंपैरिजन इस तरह से लगा लें कि D H A phase eight, phase six ये लाहौर की दूसरी साइड पे है, यानी लाहौर के ऑपोजिट साइड पे जो दूसरी साइड बनती है इस ईस्टर्न बाईपास से कह लें वेस्टर्न बाईपास, तो वहाँ पे जो इस वक्त रेट्स हैं, मैं पहले भी वीडियोस में बता चुका हूँ कि वहाँ पे दस मरले की एवरेज प्राइस ब्रैकेट स्टार्ट होती है तकरीबन एक करोड़ अस्सी, एक करोड़ नब्बे लाख से, and it goes up to two sixty, two seventy, two eighty, यानी दो करोड़ अस्सी लाख तक जाती है। तो उनको भी बिल्कुल मेन इस तरह रिंग रोड के ऊपर एक्सेस है और इसका भी मेन रिंग रोड के ऊपर एक्सेस है। फ़र्क सिर्फ ये है कि ये सोसाइटी अभी स्टार्ट हुई है और इसकी तमाम जितनी चीज़ें हैं वो बेसिक स्टेजेस पे हैं। जो इंडिविजुअल्स अभी की डेट में, आज की डेट में स्मार्ट सिटी में इन्वेस्ट करने के ख्वाहिशमंद हैं, वो दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं जो आपकी स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, plus nine two three four five double nine double nine double eight one, और आप बुकिंग के हवाले से तमाम मालूमात ले सकते हैं। Lahore Smart City में बुकिंग के लिए आपसे कोई एक रुपया भी चार्ज नहीं किया जाएगा, that is totally free of cost. आपने सिर्फ अपनी डिटेल्स प्रोवाइड करनी है और Lahore Smart City में आपकी बुकिंग हो जाएगी। So viewers, this was it from today. अगर आपको Lahore Smart City में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।